तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरह से आप लोग अपनी यूट्यूब वीडियोज़ के लिए एक प्रोफेशनल thumbnail बना सकते हो। एंड दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अगर आपकी वीडियोज़ पे एक thumbnail अच्छा नहीं है तो आपकी वीडियोज़ पे व्यूज़ बहुत ही कम आता है। एंड अगर आप लोग अपनी यूट्यूब वीडियोज़ पे एक अच्छा सा thumbnail लगाते हो तो वहाँ पे क्या होता है, आपकी वीडियोज़ पे व्यूज़ तो ज़्यादा आने के चांस रहते ही हैं, साथ ही आपकी वीडियोज़ वायरल भी हो सकती है। क्योंकि दोस्तों, अगर आपकी वीडियोज़ पे एक अच्छा सा thumbnail है तो वहाँ पे क्या है कि यूट्यूब खुद आपकी वीडियो को सजेस्ट करने लगता है और लोगों की तरफ। एंड दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि यूट्यूब पे जितने भी लोग वीडियोज़ को देखते हैं तो सबसे पहले उनकी नज़र thumbnail पे ही जाती है। एंड दोस्तों, अगर आपकी वीडियोस पे एक thumbnail अच्छा है तो वो लोग आपकी वीडियोस पे क्लिक करते हैं, जिससे आपकी वीडियोस पे सीटीआर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ता है, यानी आपकी वीडियोस को बूस्ट मिलता है। और साथ ही यूट्यूब भी आपकी वीडियो को सजेस्ट करता है और लोगों की तरफ, जिससे आपकी वीडियोस पे बहुत ही ज़्यादा व्यूज आता है। एंड साथ ही आपकी वीडियोज़ के वायरल होने के चांस भी बढ़ जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों, वीडियोज़ में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है आपका thumbnail. एंड दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग HD क्वालिटी में, जैसे मनोज डे हो गया, इनके जैसे आप लोग HD क्वालिटी में thumbnail बना सकते हो। एंड बहुत ही कम टाइम में, मात्र दो से चार मिनट के अंदर में इस तरह के thumbnail बना सकते हो। और इस तरह के thumbnail अगर आप लोग अपनी वीडियोस पे लगाते हो तो आपकी वीडियोस पे व्यूज ज़्यादा तो आएगा ही, साथ ही आपकी वीडियोस के वायरल होने के चांस भी बढ़ जाएंगे। क्योंकि दोस्तों, इस तरह के thumbnail HD क्वालिटी में बनाना हर किसी को नहीं आता है। एंड इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से thumbnail इस तरह के बनाना है। तो दोस्तों, आज की वीडियो भी आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियोज़ को एंड तक ही देखिएगा। एंड इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियोज़ को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा सबसे पहले तो आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है thumbnail बनाने के लिए। तो उस एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल ऐप। आप में से बहुत से लोगों ने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया होगा और जिन लोगों ने इस एप्लीकेशन को अभी तक भी इंस्टॉल नहीं किया तो सबसे पहले तो प्ले स्टोर में जाना है और आपको पिक्सल ऐप एप्लीकेशन को जो है इंस्टॉल कर लेना है। एंड दोस्तों, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा सबसे पहले तो आपको इसी एप्लीकेशन को ओपन करना है। एंड आप लोग जैसे ही पिक्सल ऐप एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। एंड उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को आपको मिलेगा। एंड फिर आपको यहाँ पे ऊपर की ओर यहाँ पे थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आप लोग जैसे ही इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा इमेज साइज वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे देखिए कस्टम वाला एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा यूट्यूब thumbnail वाला, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आप लोग जैसे ही इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे ओके कर देना है। तो यहाँ पे देखिए यूट्यूब साइज का जो रेशियो होता है यानी सिक्सटीन इंटू नाइन वाला, तो वही रेशियो यहाँ पे आपके सामने ओपन हो जाएगा। एंड इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा आपको यहाँ पे जो टेक्स्ट दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड इसको जो यहाँ पे फाइनली आपको डिलीट कर देना है। तो इस तरह से आपको डिलीट कर देना है। एंड उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ऊपर की ओर एक ऑप्शन दिख जाएगा प्लस वाला, इस वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा फ्रॉम गैलरी वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो आप लोग अपनी गैलरी में पहुंच जाओगे। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा एक इमेज जो है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए फाइनली मैंने एक इमेज को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे जितने भी फोटो आपको यहाँ पे जरूरत पड़ने वाले हैं ये सारे मैं अपने Telegram channel में अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग ईजिली से डाउनलोड कर सकते हो। और Telegram channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो वहाँ पर ये सारे फोटोज़ मिल जाएंगे जो भी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे फाइनली मैंने एक इमेज को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है और इस तरह से आपको भी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे इसको स्क्रीन साइज में फुल कर लेता हूँ यहाँ पे, और कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे फुल स्क्रीन में फिट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर को एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद फाइनली आपको यहाँ पे इस इमेज को जो है लॉक कर देना है यहाँ से। तो चलिए मैं इसको यहाँ से लॉक कर देता हूँ। तो इस तरह से आपको इस इमेज को जो यहाँ से लॉक कर देना है।
एंड उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से प्लस वाला आइकन पे आपको क्लिक कर देना है और फिर से आपको अपनी गैलरी में जाना है। एंड उसके बाद एक और इमेज आपको सिलेक्ट करना है। चलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक और इमेज को यहाँ से सिलेक्ट कर लिया अपनी गैलरी से और आपको ये सारी इमेज मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, मेरे Telegram channel पे मिल जाएंगी। टेलीग्राम का चैनल डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे इस इमेज को कुछ इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद कुछ इस तरह से इसका साइज मैं यहाँ से कुछ बड़ा कर देता हूँ और आपको यहाँ पे नीचे को इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद थोड़ा और आपको नीचे की ओर बढ़ना है। एंड उसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा कलर वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से इनेबल कर देना है। तो यहाँ पे मैंने जैसे इसको इनेबल कर दिया तो यहाँ पे देखिए इसका कलर जो है वो रेड हो गया है। तो इसको मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ और ग्रीन कलर में यहाँ पे रखने वाला हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर लिया है। एंड इस तरह से इसको मैं कुछ इस तरह से थोड़ा यहाँ पे साइज इसका जो है बड़ा कर देता हूँ। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपल सा फिर से आपको अपनी गैलरी में जाना है और फिर आपको एक इमेज को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे चलिए मैं एक और फोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एक और फोटोज को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। एंड उसके बाद इसका सबसे पहले तो मैं यहाँ पे थोड़ा साइज़ कम कर देता हूँ। एंड उसके बाद आपको थोड़ा नीचे की ओर यहाँ पे बढ़ना है। एंड इसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा इरेजर कलर, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आप लोग जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद इसको भी इनेबल कर देना है यहाँ पे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए ये एडिट वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ये देखिए ऊपर की ओर यहाँ पे एक बॉक्स दिख जाएगा कि जो ब्लैक वाला कलर है इसको हमें रिमूव करना है। तो यहीं पे ब्लैक वाले पे इसको ला करके छोड़ देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा टिक सही वाला, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड इस पर जैसे मैंने क्लिक कर दिया यहाँ पे देखिए इसका जो मतलब ब्लैक कलर था वो यहाँ से रिमूव हो गया। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद कुछ इस तरह से इसका साइज़ यहाँ पे कम ज़्यादा आप लोग कर सकते हो। तो यहाँ पे चलिए मैं कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसको सेट कर दिया है। एंड उसके बाद कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे किनारे की ओर यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपल सा थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ना है। और उसके बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा स्ट्रोक वाला, तो यहाँ पे स्ट्रोक मैं इनेबल कर देता हूँ। और यहाँ पे देखिए मैंने स्ट्रोक भी यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सही पे टिक कर देना है। एंड उसके बाद फाइनली मैं इसको यहाँ से लॉक कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं ऊपर की ओर क्लिक कर देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे लॉक कर देता हूँ इसको भी। तो इस तरह से ये इमेज भी लॉक हो गई। और अब आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सा अब आपको यहाँ पे टेक्स्ट डालना है। तो इसके लिए आपको फिर से यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा टेक्स्ट वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद फिर से आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का टेक्स्ट आ जाएगा। और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा नीचे को यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड फिर जो टेक्स्ट आपने यहाँ पे डाल रखा है इसको डिलीट कर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट जो भी डालना है वो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे टेक्स्ट डाल देता हूँ। तो फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट भी डाल दिया है और आपको भी कुछ इस तरह से टेक्स्ट डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपके सामने इस तरह का टेक्स्ट आ जाएगा। और उसके बाद फिर आपको थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ना है और फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा फॉन्ट वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आप लोग जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे इसका जो फॉन्ट स्टाइल है उसको भी आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो चलिए मैं इसका जो स्टाइल है उसको मैं चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसका टेक्स्ट स्टाइल है वो भी मैंने यहाँ से चेंज कर लिया है। उसके बाद ओके वाले ऑप्शन पर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। इस तरह से आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और इसका जो साइज़ है कुछ इस तरह से पकड़ के आप लोग यहाँ पे जूम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो। उसके बाद इसको कम कर देना है यहाँ से और फिर आपको ऊपर की ओर कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट कर देना है। और फिर आपको थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ना है और फिर आपको यहाँ पे स्पेस अगर देना चाहो तो आप लोग यहाँ पे स्पेस कर सकते हो थोड़ा और ज़्यादा। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा मैं स्पेस यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। और कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे इतना ही रखता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे सही कर देना है। एंड उसके बाद इसका थोड़ा और साइज़ मैं यहाँ से बढ़ा देता हूँ और उसके बाद कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ता हूँ और इसका टेक्स्ट का जो कलर है उसको भी मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा कलर वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड इस पर आप लोग जैसे ही क्लिक कर दोगे उसके बाद इसका जो कलर है मैं यहाँ से ब्लैक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आप लोग, मैंने इसका जो कलर है वो यहाँ पे ब्लैक कर दिया है। तो इस तरह से आप लोग इसका जो कलर है वो भी चेंज कर सकते हो और उसके बाद कुछ इस तरह से इसको थोड़ा अगर रोटेट करना चाहो वो भी आप लोग यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे रोटेट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे देखिए, और उसके बाद माइनस टू यहाँ पे रोटेट मैं कर देता हूँ। उसके बाद सही पे टिक कर देता हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे टेक्स्ट भी डाल दिया है, आपको भी इस तरह से टेक्स्ट डाल देना है। और उसके बाद फिर से इस टेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है एंड आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा कॉपी वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे दूसरा एक टेक्स्ट आ जाएगा यहाँ पे आपके सामने। तो आपके सामने दूसरा एक टेक्स्ट और आ जाएगा इस तरह से। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर से आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा एडिट वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आप लोग जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है मेरे जैसा thumbnail. अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बनाना सीखो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बनाना सीखो। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है बनाना सीखो। तो इस तरह से आपको और भी टेक्स्ट डाल देना है, उसके बाद ओके कर देना है। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए टेक्स्ट और मेरे सामने यहाँ पर आ गया है। और इसके बाद इसका भी मैं कलर यहाँ से चेंज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं इसका जो कलर है वो वाइट रखने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं इसका जो कलर है वो वाइट यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे सही वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और इसका जो साइज़ अगर आप लोग बढ़ाना चाहो तो यहाँ से आप लोग बढ़ा भी सकते हो और कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे सेट कर देना है। एंड उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपल सा फिर से आपको अपनी गैलरी में जाना है। तो यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे आपको फिर से क्लिक कर देना है, फिर फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड इसके बाद आप लोग अपनी गैलरी में पहुंच जाओगे। फिर आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा एक दो thumbnail आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे एक दो thumbnail है उनको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए मैं फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने जैसे एक ये thumbnail सेलेक्ट कर लिया है। इस तरह से आपको दो thumbnail सेलेक्ट कर लेने हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखिए इसका जो साइज़ है मैं इसको कुछ इस तरह से कम कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे रोटेट कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे रोटेट कर दिया है। और इस तरह से इसका साइज़ थोड़ा यहाँ पे मैं कम कर देता हूँ। इस तरह से मैंने इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया है। और उसके बाद इसी तरह से आपको यहाँ पे एक और thumbnail सेलेक्ट करना है। पहले इस thumbnail पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद थोड़ा आपको नीचे की ओर बढ़ना है और आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा स्ट्रोक वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और उसको इस डिसेबल कर देना है। तो यहाँ पे वाइट स्ट्रोक आपको लगा देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस पर मैंने वाइट स्ट्रोक लगा दिया है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से प्लस वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर आप लोग अपनी गैलरी में पहुँच जाओगे और फिर से आपको एक और thumbnail सेलेक्ट कर लेना है। कोई सा भी एक और thumbnail आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं कोई दूसरा thumbnail यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक और thumbnail यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। इस तरह से आपको कोई और thumbnail दूसरा सेलेक्ट कर लेना है और इस तरह से आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा इसको भी थोड़ा रोटेट यहाँ से कर लेना है। तो यहाँ पे इसको पकड़ के कुछ इस तरह से रोटेट कर लेना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इसको रोटेट भी कर दिया है और इसका साइज़ कम ज़्यादा कुछ इस तरह से यहाँ पे कर सकते हो। और इस तरह से मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है और इस पर भी आपको क्लिक कर देना है और इस पर भी स्ट्रोक लगा देना है। तो यहाँ पे मैं इस, इस यहाँ पे इस पर भी मैं यहाँ पे वाइट स्ट्रोक यहाँ पे लगा देता हूँ और इस तरह से मैंने स्ट्रोक यहाँ पे लगा दिया है। और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा फिर से आपको गैलरी में जाना है और फिर आपको एक और इमेज को सिलेक्ट करना है। तो आपकी जो है पिक्सल ऐप वाली इमेज है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं उस इमेज को भी यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ कर लेता हूँ और इस इमेज को फाइनली मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। कुछ इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सबसे पहले तो इसका मैं साइज़ यहाँ से कम कर देता हूँ और इस तरह से मैंने इसका साइज़ कम कर दिया है। उसके बाद फिर से आपको नीचे की ओर थोड़ा और बढ़ना है और फिर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा स्ट्रोक वाला, इस पर भी स्ट्रोक लगा देना है। तो यहाँ पे मैंने वाइट स्ट्रोक लगा दिया है और उसके बाद थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ता हूँ तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा शैडो वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और इस पर शैडो भी लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसका जो कलर है शैडो का, तो यहाँ पे मैं ब्लैक कर देता हूँ। कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर दिया है ब्लैक वाला और उसके बाद सही कर देना है। तो इस तरह से इस इमेज को कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट कर देना है पिक्सल ऐप को यहाँ पे। तो इस तरह से कुछ आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा फिर से इसी टेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है और फिर आपको यहाँ पे नीचे की ओर बढ़ना है। एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएगा कॉपी वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और एक दूसरा और टेक्स्ट मेरे सामने आ जाएगा। अब इसको एडिट करना है, ठीक है, इसमें दूसरा टेक्स्ट डालना है तो इसको एडिट करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है एंड जैसे ही एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है एच डी क्वालिटी में मिनटों में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एच डी क्वालिटी में। तो फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट डाल दिया है एच डी क्वालिटी में मिनटों में। इस तरह से आपको टेक्स्ट डाल देना है दोबारा से और उसके बाद ओके कर देना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे फिर से टेक्स्ट डाल दिया है, ओके कर दिया है और इस तरह से मैं नीचे की ओर थोड़ा यहाँ पे सेट कर देता हूँ। तो इस तरह से आपको यहाँ पे साइज़ कम ज़्यादा कर लेना है और इसको कुछ इस तरह से सेट कर देना है। उसके बाद थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ना है, एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएगा बैकग्राउंड वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और इसको डिसेबल कर देना है। तो यहाँ पे जो है इसमें बैकग्राउंड लग जाएगा, तो जो भी बैकग्राउंड कलर आप लोग रखना चाहो उसको रख सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इसका जो कलर है वो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर भी यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है। उसके बाद थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ना है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जहाँ पे ज़्यादा कलर है, मतलब जहाँ पे ज़्यादा थोड़ा नीचे की ओर ज़्यादा बैकग्राउंड मतलब है उसको यहाँ पे थोड़ा कम कर देना है, ठीक है। तो तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो भी सिलेक्ट कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे टेक्स्ट का जो कलर है उसको भी मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और इसका जो कलर है वो मैं यहाँ पे ब्लैक कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है, उसके बाद ओके कर देता हूँ। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा अब आपको अपनी इमेज को लगाना है, ठीक है। अपनी इमेज को फोटो को लगाना है तो उसके लिए फिर से आपको अपनी गैलरी में जाना है और जो भी फोटो आप लोग यहाँ पे अपनी लगाना चाहते हो उस फोटो को आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए मैं थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने एक फ़ोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया अपनी गैलरी से और कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद सबसे पहले तो इस फोटो को थोड़ा यहाँ पे साइज़ कम कर देना है। उसके बाद इस फोटो को सबसे पहले तो आपको स्ट्रोक लगाना है। तो स्ट्रोक लगाने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा स्ट्रोक वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में कुछ इस तरह से स्ट्रोक लगा देना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से मैंने यहाँ पे स्ट्रोक लगा दिया है और इस तरह से आपको यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे कम ज़्यादा भी फोटो को कर सकते हो और इस तरह से थोड़ा इसको यहाँ पे साइज़ है इसको बढ़ा सकते हो और कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे सेट कर देना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से यहाँ पे सेट कर दिया है। एंड उसके बाद इस फोटो को मैं सबसे पहले तो यहाँ पे लॉक कर देता हूँ। एंड जो thumbnail मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखे हैं इसको कुछ साइड में कुछ इस तरह से बढ़ाना है और इस तरह से मैं थोड़ा और यहाँ पे बढ़ा देता हूँ। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद नीचे वाला टेक्स्ट है इसको भी थोड़ा मैं कुछ इस तरह से यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ। और उसके बाद अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपल सा इस फोटोज़ को तो आपने लॉक कर रखा है और उसके बाद जो पीछे वाला जो बैकग्राउंड कलर आपने सेलेक्ट कर रखा है इस पर आपको क्लिक कर देना है।
और उसके बाद एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएगा कॉपी वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस तो ये दोबारा से एक कलर और भी कॉपी हो जाएगा यहाँ पे। तो उसको भी कुछ इस तरह से पकड़ के थोड़ा और यहाँ पे साइज़ इसका बड़ा कर लेना है और कुछ इस तरह से ऊपर की ओर यहाँ पे सेट कर देना है। एंड उसके बाद ऊपर की ओर यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद इस फोटो को आपने सेलेक्ट कर रखा है, जो लॉक कर रखा है, इस, तो इस फोटो पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे इस साइड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस पर आप लोग जैसे क्लिक कर दोगे तो आपका जो फोटो है वो सामने आ जाएगा और जो आपने कलर सेलेक्ट कर रखा है ये पीछे कुछ इस तरह से पहुँच जाएगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको फिर से अपनी गैलरी में जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक इमेज को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद इस इमेज का जो साइज़ है इसको सबसे पहले तो मैं यहाँ पे कम कर देता हूँ कुछ इस तरह से, और इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसको थोड़ा पकड़ के कुछ इस तरह से घुमा देना है और ऊपर की ओर मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ। इसका जो साइज़ थोड़ा और कम कर देता हूँ, कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ। और उसके बाद इसका कलर आप लोग चेंज करना चाहो तो वो भी आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हो। और सबसे पहले तो मैं यहाँ पे स्ट्रोक इसमें लगा देता हूँ, उसके बाद इसको इनेबल कर देता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसमें जो है स्ट्रोक भी यहाँ पे लग गया है कुछ इस तरह से। और इसका जो कलर है वो अगर आप लोग चेंज करना चाहो वो भी यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, उसके बाद इनेबल कर देना है। तो यहाँ पे देखिए जो भी कलर रखना चाहो उसको रख सकते हो। तो चलिए मैं इसका कलर भी यहाँ से चेंज कर देता हूँ। तो फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं इस कलर को यहाँ पे रखने वाला हूँ और इस कलर को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में, HD क्वालिटी में आपका thumbnail यहाँ पे बन करके रेडी हो गया है। और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा thumbnail को सेव कर लेना है। सेव करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा सेव एज इमेज वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्वालिटी सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा एरो वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आपको थोड़ा और नीचे की ओर बढ़ना है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा अल्ट्रा वाला, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड आप लोग जैसे इस पर क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे सेव टू गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका जो इमेज है वो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग अपनी YouTube वीडियोज़ के लिए HD क्वालिटी में प्रोफेशनल thumbnail बना सकते हो और मात्र दो से चार मिनट के अंदर में इस तरह के thumbnail बन जाएंगे। तो दोस्तों I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, जय हिंद दोस्तों।